दोस्तों, इस वीडियो में हम थोड़ा अलग प्रॉब्लम के बारे में बात करने वाले हैं कि aadhar card और Pan card link करने के लिए जब हम पेमेंट करने के बाद उसको ओटीपी वेरीफाई करके जब प्रोसेस आगे डालते हैं तो वहाँ पे हमें नेम मिसमैच का एरर आता है। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूँ कि मैंने इतने सारे Pan card अभी तक aadhar card से लिंक किए हैं, तो उसमें मैंने बहुत सारे ऐसे मेरे पास Pan card आए हैं जिस पे नेम मिसमैच था या जिस पे कुछ भी प्रॉब्लम था। तो मैंने उन लोग को पहले बोला था कि अगर आपका नेम मिसमैच है, ऑनलाइन पेमेंट कर दे रहा हूँ, उसके बाद आपका जो है लिंक करने का प्रोसेस वो अप्लाई मैं कर दूँगा, लेकिन अगर लिंक नहीं होगा तो आपको पहले करेक्शन कराना पड़ेगा, ऐसा मैंने सबको बोला था। लेकिन दोस्तों, जब मैंने पेमेंट किया उसके फिर तीन चार दिन बाद दोबारा जब मैंने ओटीपी वेरीफाई करके उसको आगे लिंक करने के लिए प्रोसेस में डाला तो मेरा हंड्रेड परसेंट हर एक Pan card जो है वो aadhar card से लिंक हो गया। हालांकि किसी किसी में सिर्फ नेम लिखा हुआ था Pan card पे और फादर नेम नहीं था, सर नेम था, और aadhar card पे नेम, फादर नेम और सर नेम पूरा था, वो भी लिंक हो गया है। और बहुत सारा ऐसा था जिसमें स्पेलिंग का मिस्टेक था, जैसे किसी का सर नेम रहता है शेख, तो शेख की स्पेलिंग थोड़ी अलग थी और उसके बाद फिर उसका Pan card पे भी थोड़ा अलग था, aadhar card और Pan card जो है वो मिसमैच में था, तो वो भी लिंक हो गया। और किसी किसी का ऐसा था कि फादर नेम का स्पेलिंग जो है वो करेक्ट नहीं था, जो फादर नेम नाम के साथ लिखा रहता है, फुल नेम में जो फादर नेम लिखा रहता है उसकी स्पेलिंग करेक्ट नहीं थी, और जो सर नेम है उसकी भी स्पेलिंग करेक्ट नहीं थी, और उसका जो सीक्वेंस रहता है पहले नाम का फिर फादर नेम फिर सर नेम का, वो भी आगे पीछे था, यानी पहले सर नेम था फिर नेम था फिर फादर नेम था। तो ये सारे मेरे Pan card जो है वो लिंक हो गए हैं दोस्तों। तो आपको उसके लिए क्या करना है, आप जब ओटीपी वेरीफाई करेंगे उस टाइम पे जो आपको नेम ऑन aadhar card पूछता है, आपको सिर्फ वही नाम डालना है जो आपके aadhar card पे है, आपको अपने Pan card का नाम नहीं डालना है। क्योंकि अगर आप अपने aadhar card का सेम नाम डालते हैं तो यूआईडीएआई के पास जब वो जाता है डेटा वेरिफिकेशन के लिए, तो अगर वो लोग नाम मैच करते हैं, फ़ोटो मैच करते हैं और किसी भी तरह से अगर कुछ थोड़ा सा अगर कुछ माइनर सा फ़र्क रहता है तो वो लिंक हो जाता है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। लेकिन अगर आपका कुछ मेजर डिफरेंस है तो उस केस में लिंक नहीं होगा। तो मेरा दोस्तों बहुत सारा अभी तक ऐसा केस था जो कि बहुत ज़्यादा मिसमैच था, तो मैंने सब लिंक किया और सब लिंक हो गया है। तो आप भी इसी तरह से ट्राई कर सकते हैं। लेकिन अगर नहीं लिंक हो रहा है, अगर आपको वहाँ पे नेम मिसमैच का ऑप्शन या कुछ और दिखा रहा है तो आप उसको करेक्शन ज़रूर कराएं। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। कमेंट करके बताएं कि वीडियो आपको कैसी लगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो आगे शेयर भी ज़रूर कर दें।